ओम शांति। सुनते हैं ट्वेंटी फर्स्ट अप्रैल 83 के अव्यक्त बाप दादा के मधुर महावाक्य। आज की Avyakt Murli का टाइटल है, संगम युगी मर्यादाओं पर चलना ही पुरुषोत्तम बनना है। आज की मुरली में पुरुषार्थ में मेहनत कब करनी पड़ती है? फिर बाबा ने श्रेष्ठ आत्माओं की पहली मुख्य बात क्या है? फिर बाबा ने कहा, त्रिकालदर्शी आत्माओं के लक्षण क्या हैं? और लास्टली बाबा ने औरों को भाग्यवान बनाने का उत्साह कब आएगा? अब सुनते हैं 21 अप्रैल तिरासी की मुरली। मुरली की टाइटल है, संगम युगी मर्यादाओं पर चलना ही पुरुषोत्तम बनना है। आज बाप दादा सर्व मर्यादा पुरुषोत्तम बच्चों को देख रहे हैं। संगम युग की मर्यादा ही पुरुषोत्तम बनाती हैं, इसलिए मर्यादा पुरुषोत्तम कहा जाता है। इन तमोगुणी मनुष्य आत्माओं और तमोगुणी प्रकृति के वायुमंडल वाइब्रेशन से बचने का सहज साधन यह मर्यादाएं हैं। हम्म। मर्यादाओं के अंदर रहने वाले सदा मेहनत से बचे हुए हैं। हम्म, ये है हमारे प्रश्न का, प्रथम प्रश्न का उत्तर। प्रथम प्रश्न था ना, पुरुषार्थ में मेहनत कब करनी पड़ती है? मेहनत तब करनी पड़ती है, अब बाबा उत्तर दे रहे हैं, मेहनत तब करनी पड़ती है जब मर्यादाओं की लकीर से संकल्प, बोल व कर्म से बाहर निकल आते हैं। मर्यादाएं हर कदम के लिए बाप दादा द्वारा मिली हुई हैं। उसी प्रमाण पर कदम उठाने से स्वतः ही मर्यादा पुरुषोत्तम बन जाते हैं। अमृत वेले से लेकर रात तक मर्यादा पूर्वक जीवन को अच्छी तरह से जानते हो, उसी प्रमाण चलना यही पुरुषोत्तम बनना है। जब नाम ही है पुरुषोत्तम, अर्थात सर्वसाधारण पुरुषों से उत्तम, तो चेक करो हम श्रेष्ठ आत्माओं की पहली मुख्य बात स्मृति उत्तम है। स्मृति उत्तम है तो वृत्ति और दृष्टि स्थिति स्वतः ही श्रेष्ठ है। स्मृति के मर्यादा की लकीर जानते हो?
मैं भी श्रेष्ठ आत्मा और सर्व भी एक श्रेष्ठ बाप की आत्माएँ हैं। तो चेक करो कि हम श्रेष्ठ आत्माओं की पहली मुख्य बात स्मृति उत्तम है। स्मृति उत्तम है तो वृत्ति और दृष्टि स्थिति स्वतः ही श्रेष्ठ है। हम्म, सारी बात है स्मृति की। स्मृति हमारी बहुत ही उत्तम होनी चाहिए। स्मृति के मर्यादा की लकीर जानते हो? जी बाबा, क्या? मैं भी श्रेष्ठ आत्मा और सर्व भी एक श्रेष्ठ बाप की आत्माएँ हैं। वैरायटी आत्माएँ हैं, वैरायटी पार्ट बजाने वाली है। यह पहला पार्ट नेचुरल रूप में स्मृति स्वरूप में रहे। देह को देखते भी आत्मा को देखें। यह समर्थ स्मृति हर सेकंड स्वरूप में आए, स्मृति स्वरूप हो जाए। सिर्फ स्मरण में ना हो कि मैं भी आत्मा, ये भी आत्मा, लेकिन मैं भी हूँ ही आत्मा, यह भी है ही आत्मा। इस पहली स्मृति की मर्यादा स्वयं को सदा निर्विघ्न बनाती और औरों को भी श्रेष्ठ स्मृति के समर्थपन के वाइब्रेशन फैलाने के निमित्त बन जाते हैं, जिससे और भी निर्विघ्न बन जाते हैं, और भी निर्विघ्न। पांडव सेना मिलन मनाने तो आई, लेकिन मिलन के साथ साथ पहली मर्यादा की लकीर का फाउंडेशन स्मृति भाव का वरदान भी साथ सदा साथ ले जाना। स्मृति भाव ही समर्थ भाव है। जो भी कुछ सुना उसका एसेंस क्या ले जाएँगे? एसेंस है स्मृति भाव। इसी वरदान को सदा अमृत वेले रिवाइज करना। हर कार्य करने के पहले इस वरदान के समर्थ स्थिति के आसन पर बैठ निर्णय कर, व्यर्थ है व समर्थ है, फिर कर्म में आना। कर्म करने के बाद फिर से चेक करो कि कर्म का आदि काल और अंत काल तक समर्थ रहा नहीं तो कई बच्चे कर्म के आदि काल समय समर्थ स्वरूप से शुरू करते, लेकिन मध्य में समर्थ के बीच व्यर्थ व साधारण कर्म कैसे हो गया? समर्थ की बजाय व्यर्थ की लाइन में कैसे और किस समय गए, ये मालूम ही नहीं पड़ता।
फिर अंत में सोचते हैं कि जैसे करना था वैसे नहीं किया। हम्म, लेकिन रिजल्ट क्या हुई? करके फिर सोचना यह त्रिकालदर्शी आत्माओं का लक्षण नहीं है। इसलिए तीनों कालों में स्मृति भाव व समर्थ भाव, समझा क्या ले जाना है? समर्थ स्थिति के आसन को कभी छोड़ना नहीं है। निर्णय शक्ति द्वारा सदा ही मर्यादा पुरुषोत्तम स्थिति में आगे बढ़ते जाएंगे। यह वरदान, अब तीन चीजें बाबा ने बताई हैं, कौन कौन सी? यह वरदान, आसन और यह ईश्वरीय टाइटल मर्यादा पुरुषोत्तम का सदा साथ रहे। अच्छा, आज तो सिर्फ बधाई देने का दिन है, सेवा पर जा रहे हैं तो बधाई का दिन है ना। हम्म, कुछ बाबा के महारथी बच्चे बाबा से छुट्टी लेके सेवा पे जा रहे हैं तो भी बधाई, और बाकी पार्टी जो आई वो भी घरों पे सेवा पे जा रहे हैं तो भी बधाई। तो बधाई का दिन है ना। लौकिक घर नहीं लेकिन सेवा स्थान पर जा रहे हैं, बगलों के बीच भी जा रहे हैं लेकिन सेवा अर्थ जा रहे हैं। <laughs> हाँ, कर्म संबंध नहीं समझ के जाना, लेकिन सेवा का संबंध समझ के जाना। सदा व्यर्थ को समाप्त कर समर्थ स्थिति के आसन पर स्थित रहने वाले, हर कर्म को त्रिकालदर्शी शक्ति से तीनों काल समर्थ बनाने वाले, सदा स्वतः आत्मिक स्थिति में स्थित रहने वाले ऐसे मर्यादा पुरुषोत्तम श्रेष्ठ आत्माओं को बाप दादा का याद प्यार और नमस्ते। पार्टियों के साथ अव्यक्त बाप दादा की मुलाकात। भगवान सदा अपने को श्रेष्ठ भाग्यवान अनुभव करते हो। जिसका बाप ही भाग्य विधाता हो वह कितना ना भाग्यवान होगा। भाग्य विधाता बाप है तो वह वर्षे में क्या देगा? जरूर श्रेष्ठ भाग्य ही देगा ना। सदा भाग्य विधाता बाप और भाग्य दोनों ही याद रहे। जब अपना श्रेष्ठ भाग्य स्मृति में रहेगा तब औरों को भी भाग्यवान बनाने का उमंग उत्साह रहेगा।
क्योंकि दाता के बच्चे हो ना, भाग्य विधाता बाप ने ब्रह्मा द्वारा भाग्य बांटा, तो आप ब्राह्मणों, ब्राह्मण भी क्या करेंगे? जो ब्रह्मा का काम वे ब्राह्मणों का काम। तो ऐसे भाग्य बांटने वाले वे लोग तो कपड़ा बांटेंगे, अनाज बांटेंगे, पानी बांटेंगे, लेकिन श्रेष्ठ भाग्य तो भाग्य विधाता के बच्चे ही बांट सकते हैं। तो भाग्य बांटने वाली श्रेष्ठ भाग्यवान आत्माएं होना, जिसे भाग्य प्राप्त है उसे सब कुछ प्राप्त है। हम्म। वैसे अगर आज किसी को कपड़ा देंगे तो कल अनाज की कमी पड़ जाएगी, कल अनाज देंगे तो पानी की कमी पड़ जाएगी। एक एक चीज कहाँ तक बांटेंगे, उससे तृप्त नहीं हो सकते हैं, तो किससे होंगे? लेकिन अगर भाग्य बांटा तो जहां भाग्य है वहां सब कुछ है। वैसे भी कोई को कुछ प्राप्त हो जाता है तो कहते हैं वह मेरा भाग्य, जहां भाग्य है वहां सब प्राप्त है। तो आप सब श्रेष्ठ भाग्य का दान करने वाले हो। ऐसे श्रेष्ठ महादानी, श्रेष्ठ भाग्यवान, यही स्मृति सदा उड़ती कला में ले जाएगी। जहां श्रेष्ठ भाग्य की स्मृति होगी वहां सर्व प्राप्ति की स्मृति होगी। इस भाग्य बांटने में फ्राक दिल बनो। जब थोड़ी चीज होती है तो उसमें कंजूसी की भावना आ सकती है, लेकिन यह अखुट है, इसलिए बांटते जाओ, सदा देते रहो, एक दिन भी दान के देने के सिवाय रह ना सको। अच्छा, ओम शांति।
ये एक प्रेरणादायक वीडियो है, जरूर देखें, कोई भी मिस ना करे।